नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे Youtube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आपने बेसन से बना नाश्ता तो बहुत बार खाया होगा, मगर आज मैं आपको बेसन और दूध से बनी एक बहुत ही अलग तरीके की और बहुत ही स्वादिष्ट ऐसी नाश्ते वाली रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ। तो मुझे यकीन है आपने इस तरह से पहले घर पे कभी नहीं बनाई होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये स्वादिष्ट नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका एक बैटर बनाना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें एक कप बेसन डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप चावल का आटा डालना है। फिर हमें इन दोनों आटों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो अभी आए दोनों आटे अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। फिर हमें इसमें पानी डालना है और इसका हमें पतला सा बैटर बनाना है। तो हमें इन दोनों आटों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो इसमें एक भी गांठ नहीं रहने देनी है। तो हमें इस बैटर को अच्छी तरह से चम्मच से मिक्स करना है। तो अभी यह बैटर बनके तैयार हो चुका है। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें गैस पे बर्तन रखना है और उसमें हमें दो चम्मच तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और इसे हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी यह प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। फिर हमें इसमें एक चम्मच बारीक कट किया हुआ कड़ी पत्ता डालना है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है और इन्हें भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी यह सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर ये रेसिपी बनाने के लिए मैं यहाँ पानी का नहीं, दूध का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो हमें इसमें दो कप दूध डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें पाव कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है। फिर आखिर में हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इस दूध को अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। तो अभी यह दूध अच्छी तरह से बॉईल होना शुरू हो गया है। फिर हमें इसमें ये बेसन की पेस्ट डालनी है। तो हमें थोड़ी थोड़ी करके इसमें बेसन की पेस्ट डालनी है।
तो अभी मैंने यहाँ बेसन की पेस्ट पूरी डाल दी है। फिर उसके बाद अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को चम्मच से धीरे से मिक्स करना है। तो हमें गैस को एकदम बारीक रखना है, नहीं तो ये जल जाएगा। तो हमें इसे चम्मच से इसे अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है और इस मिश्रण को हमें एक भाप आने तक अच्छी तरह से पका लेना है। तो अभी यहाँ एक भाप आ चुकी है और ये मिश्रण अच्छी तरह से पक चुका है। फिर हमें इस बैटर को सेट करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक प्लेट ली है। तो सबसे पहले हमें इसमें चम्मच से तेल लगा लेना है। तो आप तेल की जगह इसके ऊपर घी भी लगा सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इस बैटर को इस प्लेट के ऊपर सारा डाल देना है और इस बैटर को हमें चम्मच से अच्छी तरह से फैला देना है। तो अभी मैंने यहाँ बैटर को अच्छी तरह से फैला दिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इस बैटर को पूरी तरह से ठंडा कर लेना है। तो अभी यहाँ ये बैटर अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। फिर हमें एक चाकू लेना है और इसके हमें ये साइड कट करने हैं। तो यहाँ मैंने इसे चौकोने आकार में कट कर लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इसके त्रिकोणी आकार में पीसेस कट करने हैं। तो मैं अभी इसके त्रिकोणी आकार में पीसेस कट करने वाली हूँ। तो चाहो तो आप इसके चौकोने आकार में भी पीसेस कट कर सकते हो और अपने हिसाब से अपनी पसंद से इसकी डिज़ाइन बना सकते हो। तो ये देखिए मैंने यहाँ इसके इस तरह से त्रिकोणी आकार में पीसेस कट कर लिए हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो इन्हें मैं सेलो फ्राई करने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने गैस पे एक तवा रख दिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें चम्मच से तेल डालना है। तो आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हो। फिर हमें इस तवे के ऊपर एक त्रिकोणी आकार के पीसेस रखने हैं और इन्हें हमें गैस को मीडियम आंच पे रख के दोनों तरफ से ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो मैंने इन्हें एक तरफ से पलट दिया है, तो एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसके ऊपर फिर से चम्मच से तेल डालना है।
और इन्हें हमें फिर से पलटना है और दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो अभी यहाँ ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो हमें इसी तरह ही चम्मच से इन्हें पलट के इन्हें चारों तरफ से अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं और इन्हें फ्राई करने के लिए ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं लगती। तो अभी यहाँ ये फ्राई हो चुका है और ये बनके तैयार हो चुका है। तो आप इस नाश्ते को गर्मा-गर्म ग्रीन चटनी या सॉस के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए रेसिपी के साथ। तो thanks for watching my video.